प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Knowledge Plan पर। और Knowledge Plan पर आज हम बात करेंगे टेन प्लस टू क्लास का जो चैप्टर नंबर टेंथ है जिसका नाम है Vector Algebra, उसकी एक्सरसाइज 10.4 का। तो प्यारे बच्चों 10.4 को समझने से पहले हम इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको देखते हैं क्या है। देखिए, तो इस एक्सरसाइज में पढ़ते हैं हम क्रॉस प्रोडक्ट अथवा vector product of two vectors. तो देखिए, तो वेक्टर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो दो प्रकार से होता है बच्चों। क्या प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स के बारे में जब हम पढ़ते थे प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, तो एक प-, बात को तो हमने पढ़ लिया था क्या, डॉट प्रोडक्ट के बारे में, ठीक है। अब आज हम बात करेंगे क्या, cross product, cross product of vectors, product या फिर इसको कह देते हैं हम vector product, vector product of vectors, vector product. तो इसको क्रॉस भी कह देते हैं और वेक्टर प्रोडक्ट भी कह देते हैं। तो देखिए यहां पर क्या होता है, इसको समझने से पहले हम बात को समझते हैं किसको, राइट हैंड थंब रूल को। तो राइट हैंड थंब रूल क्या कहता है, देखिए right hand, right hand thumb rule. तो ये क्या कहता है, देखिए राइट हैंड थंब रूल ये कहता है बच्चों, मान लीजिए मैं यहां पर कोऑर्डिनेट सिस्टम बना लेता हूं, यहां पर कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाते हैं और ये है मान लीजिए आपका क्या, आपका वाई एक्सिस, और मैं इसको स्पेस में ले लेता हूं इस प्रकार से, ये आपका है एक्स एक्सिस और इसी तरह से ये है आपका जेड एक्सिस। तो क्या करते हैं, ये आपका जेड एक्सिस है। तो बच्चों इसमें देखिए यहां पर क्या करते हैं, यदि मैं एक्स एक्सिस की रोटेशन करवाता हूं किसकी तरफ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ मैं रोटेशन करवा रहा हूं, यानी मैं इसको इस तरीके से ले, लेके जा रहा हूं इसको इस प्रकार से, ठीक है। तो अगर आप ऐसा करते हैं, इसको इधर लेकर के जाते हैं, तो आपके पास क्या होगा, जब आप इस डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में या पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ एक्स एक्सिस की रोटेशन करवाते हैं तो क्या होगा, एक स्क्रू एडवांस होगा। किसकी डायरेक्शन में, पॉजिटिव जेड एक्सिस की डायरेक्शन में। स्क्रू कैसे एडवांस होगा, आपका स्क्रू ऐसे एडवांस होगा, ये इस प्रकार से, ये इसको समझने का प्रयास करते हैं किस प्रकार से, a screw would advance in the direction of positive Z axis. ऐसे क्या होगा, एक स्क्रू एडवांस होगा। मतलब इसका कहने का मतलब मेरा ये है कि जैसे मान लीजिए आप क्या करेंगे, देखो आप लोग है ना, जैसे एक पेंच है, पेंच जैसे मान लीजिए यहां से इधर, इसको इधर से इधर घुमाते हैं तो एक पेंच होगा, वो ऐसे इस प्रकार से मूव करेगा, ऐसे इस प्रकार, जैसे हम मतलब किसी लकड़ी में पेंच डालते हैं ना चूड़ियों वाला, तो वो ऐसे इस प्रकार से उभरेगा ऊपर की तरफ। तो कहने का मेरा मतलब है कि एक फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ, जेड एक्सिस की तरफ, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं right hand thumb rule. Right hand thumb rule इसलिए बोलते हैं, देखो यदि ये मेरा हाथ है और ये मेरा हाथ जैसे मान लीजिए वाई एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन में था और मेरी ये जो उंगलियाँ हैं हाथ की, ये क्या है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की डायरेक्शन में है। तो ये उंगलियाँ अगर कर्ल करें यानी कि मूव करें किसकी तरफ, मेरे हाथ की तरफ, यानी कि पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ, तो एक फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा मेरे अंगूठे की तरफ, ये बाहर की तरफ लगेगा, यानी पेपर से बाहर की तरफ ये अंगूठे की तरफ जो फोर्स लग रहा है, यही क्या है, ये स्क्रू का काम कर रहा है। तो इसको बोलते हैं राइट हैंड थंब रूल। तो प्यारे बच्चों इसी कॉन्सेप्ट को समझते हुए अब क्रॉस प्रोडक्ट की जो डेफिनेशन बनती है वो ये बनती है, मान लीजिए आपके पास दो वेक्टर हैं ए और बी, ठीक है, क्या है ए और बी। तो आपके पास हैं वेक्टर, मान लीजिए यहां पर देखते हैं इसको, देखो आपके पास एक वेक्टर ए इस प्रकार से है, यहां पर एक वेक्टर है और इसी तरीके से ऊपर ले लेता हूं, मान लीजिए ये वेक्टर ए है और इसी तरीके से ये वेक्टर क्या है, बी है, ठीक है। अब आप लोग क्या करते हैं, ये है आपका मान लीजिए एंगल थीटा, तो आप क्या करते हैं एंगल, ये जो वेक्टर ए है इसको एंगल थीटा के ऊपर आप क्या कर रहे हैं, बी की तरफ रोटेशन करवा रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो फिर वही बात हो गई ऊपर की तरफ, यानी कि यहां पर क्या होगा, एक स्क्रू एडवांस होगा, यानी कि फोर्स लगेगा जो दोनों के बेस के ऊपर लगेगा, ठीक है। तो वो बेस के ऊपर लगेगा, उसको मैं डेनोट कर देता हूं, ये इस तरह ऐसे, ये परपेंडिकुलर होगा दोनों के ऊपर, जैसे अंगूठा है ना परपेंडिकुलर हो रहा था, तो ये फोर्स लगेगा। और इसके अलोंग यदि मैं लेना चाहूं क्या लिख सकता हूं भाई, एक यूनिट वेक्टर होगा क्या एन, जिसका मैग्नीट्यूड वन यूनिट होगा। कहने का मतलब क्या है, ये एन यूनिट वेक्टर तो केवल क्या दिखा रहा है कि भाई इसकी डायरेक्शन में, जेड एक्सिस की डायरेक्शन में क्या हो रहा है, मतलब अंगूठे की तरफ एक फोर्स मतलब लग रहा है ऊपर की तरफ। ये वास्तविकता में यहाँ प्लेन पे तो ऊपर दिखाई दे रहा है, लेकिन ये एक्चुअल में क्या है, इसके ऊपर ऐसे परपेंडिकुलर है, और ये परपेंडिकुलर फोर्स जो है, ये जो पेन है आपका, इसकी डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर एन लिख सकते हैं, ठीक है ना, जो कि इसकी डायरेक्शन को बता रहा है बस, जिसका मैग्नीट्यूड एक यूनिट है। इसी प्रकार से अगर आप बी को ए की तरफ रोटेशन करवाते हैं, यानी कि उल्टा लेकर के आते हैं एंटी क्लॉक वाली डायरेक्शन में, तो फिर कहां होगा, फिर वो अब ये ऊपर की तरफ नहीं, फिर ये कहां लगेगा आपका, फिर नीचे की तरफ हो जाएगा ये अंगूठा, मतलब कहने का मतलब ये है, फिर ये नीचे की तरफ लगेगा, ठीक है, ये फोर्स नीचे की तरफ लगेगा, और इसको बोलते हैं इस फोर्स के अलोंग एक यूनिट वेक्टर माइनस एन होगा, ऐसे लिख सकते हैं आप इसको, ठीक है। तो अब इन बातों को देखते हुए यदि आप ए और बी का जो क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं तो उसको ऐसे डिफाइन करते हैं, लिखने का तरीका है ए क्रॉस बी ऐसे लिखते हैं। तो ए क्रॉस बी किसके बराबर आएगा, कहता है कि उसकी डेफिनेशन ये है कि आप क्या कर दीजिए, ए का मैग्नीट्यूड निकाल लीजिए और वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड निकाल लीजिए, दोनों का प्रोडक्ट निकाल लीजिए, और ये जो एंगल है थीटा इसका क्या निकाल लीजिए, साइन निकाल लीजिए, साइन थीटा, और क्या कर दीजिए, ये जो एन है यूनिट वेक्टर, ठीक है, जो इसके अलोंग लग रहा है ऊपर या नीचे की तरफ, तो इनटू में क्या कर दीजिए, एन कर दीजिए, तो आपके पास इन दोनों वेक्टर्स का क्या बन जाता है, क्रॉस प्रोडक्ट निकल जाता है। तो ये है क्रॉस प्रोडक्ट की डेफिनेशन। और क्रॉस प्रोडक्ट ऑलवेज क्या होगी, एक वेक्टर क्वांटिटी ही होगी। स्केलर प्रोडक्ट ऑलवेज क्या होती है आपकी, वो होती है एक स्केलर क्वांटिटी, और लेकिन ये क्या बनेगी, एक वेक्टर क्वांटिटी ही बनेगी, ये कोई स्केलर क्वांटिटी नहीं आती। तो अब देखिए इसमें और क्या खास बातें हैं, इसमें ऑब्जर्वेशंस क्या क्या आती हैं। पहला ऑब्जर्वेशन तो यही कि जो ए क्रॉस बी है ये क्या बनेगा, ये आपका एक वेक्टर क्वांटिटी होगी, वेक्टर बनेगी, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात है, अगर मान लीजिए ए और बी क्या है, दोनों नॉन जीरो वेक्टर हैं, ठीक है, ए और बी नॉन जीरो हैं, तो ए क्रॉस बी तभी जीरो बन सकता है, केवल और केवल तब जीरो बन सकता है ए और B can be equal to zero vector. अब यहां जीरो नहीं लिखेंगे डॉट प्रोडक्ट में, तो यहां जीरो लिखते रहे, लेकिन यहां क्या लिखेंगे, जीरो वेक्टर। कब, if and only if A and B are parallel और कोलिनियर टू ईच अदर। यानी कहने का मतलब क्या है, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो तभी बन सकता है, जीरो वेक्टर, जब क्या हो, केवल और केवल जब ए और वेक्टर बी क्या हो, एक दूसरे के पैरेलल हो या कोलिनियर हो। कोलिनियर और पैरेलल एक ही बात होती है। अगर ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होते तो फिर यहां पर मीट ही नहीं करते, अगर नहीं मीट करते तो इसका मतलब जो क्रॉस प्रोडक्ट है इनका क्या होता, जीरो होता, जीरो वेक्टर बनता, ठीक है। उसके बाद अगली जो बात आती है, अगली बात है कि भाई मान लीजिए, यानी कहने का मतलब क्या है, या तो थीटा क्या हो आपका, ये, ये कब बन सकता है, थीटा जीरो हो, या तो थीटा क्या हो आपका जीरो डिग्री हो, या फिर क्या हो, रेडियन में भी कह सकते हैं जीरो हो, या फिर थीटा क्या हो आपका पाई हो। पाई का मतलब, मतलब एक वेक्टर इधर है और एक वेक्टर इसके अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इस प्रकार से थीटा जीरो या पाई हो। तो उसके बाद अगर आपके पास तीसरी बात आती है, अगर थीटा क्या हो आपका पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री हो, तब क्या होगा, तब अगर आप ए क्रॉस बी निकालते हैं तो साइन 90 क्या हो जाएगा आपके पास, वन हो जाएगा। तो ये जो ए क्रॉस बी है वो क्या आएगा, वो आ जाएगा साइन, साइन 90 की वैल्यू वन, और एन का मैग्नीट्यूड वन यूनिट ही आएगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों, यहां पर मैग्नीट्यूड ऑफ ए और मैग्नीट्यूड ऑफ बी के बराबर आएगा फिर ये ए क्रॉस बी, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद अगली बात आती है जो आगे है, जैसे मैंने आपको बताया था कि जो आई और जे और के, आई जे और के ये क्या है, पीछे अगर आप लोगों ने अच्छे तरीके से ये पीछे वाले जो कॉन्सेप्ट देखे हैं पिछली वीडियोस के, तो आई क्या है एक्स एक्सिस की के अलोंग क्या है एक यूनिट वेक्टर, और जे क्या है वाई एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर, और के क्या है जेड एक्सिस के along unit vector, X Y और जेड एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर्स। तो जब आप इनका क्या करते हैं, इनका क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं, तो I cross I, I cross I किसके बराबर होगा, ये जे क्रॉस जे के, जे क्रॉस जे और बराबर होगा के क्रॉस के के बराबर होगा, और सारे के सारे तीनों के तीनों जीरो के बराबर होंगे, जीरो वेक्टर आएगा। क्यों आएगा देखिए, क्योंकि आई का आई के साथ के बीच में एंगल क्या है, जीरो डिग्री, तो साइन जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से जे क्रॉस जे की वैल्यू जीरो, के क्रॉस के की वैल्यू भी जीरो हो जाएगी। इसी प्रकार से यदि आप लोग क्या करते हैं, I cross J, I cross J निकालते हैं तो इसकी वैल्यू आएगी आपके पास क्या, आई क्रॉस जे की वैल्यू आएगी बच्चों वेक्टर के के बराबर। क्यों आएगी देखिए, आई जैसे अभी मैंने बताया था, आई जो है वो तो किसके अलोंग एक्स है, वेक्टर एक्स एक्सिस के अलोंग एक यूनिट वेक्टर है, ठीक है। और इसी प्रकार से जे क्या है, जे है वाई एक्सिस के अलोंग। तो आप जब आप इनका क्रॉस निकालते हैं ना, आई क्रॉस जे, तो इसका मतलब अब ये बनेगा क्या, देखिए ये दोनों एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर हैं, तो एक जेड वेक्टर बनेगा, जेड के अलोंग एक यूनिट वेक्टर बनेगा। तो जेड के अलोंग यूनिट वेक्टर, क्योंकि आई क्रॉस जे का मतलब ही क्या आता है, जब इसको इस तरफ से रोटेशन करवाते हैं तो एक वेक्टर बनता है जो जेड एक्सिस के अलोंग बनता है। तो जेड एक्सिस, अगर ये इसका मैग्नीट्यूड एक यूनिट है, इसका मैग्नीट्यूड एक यूनिट है, तो आई क्रॉस जे निकालोगे तो यहां पर एक यूनिट वेक्टर क्या बनेगा, के बनेगा। तो इसलिए I cross J equal to K आएगा। सिमिलरली आपके पास J cross K, J cross K क्या आएगा बच्चों, आ, फिर वो आई आ जाएगा, ठीक है। आई क्रॉस जे के और जे क्रॉस के क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर नेक्स्ट देखते हैं क्या, के, के के बाद किसका, आई का नंबर आएगा ना, K cross I is equal to क्या आ जाएगा, जे आ जाएगा, ठीक है ना। आई जे के, तो के क्रॉस आई करोगे तो वापिस जे आ जाएगा। अच्छा, इनका उल्टा क्या होगा फिर, उल्टा ऐसे देख सकते हैं, यदि आप लोग क्या करें उल्टा देखें तो जे क्रॉस आई क्या आएगा, जे क्रॉस आई, उल्टा देखें तो आई का नंबर पहले आना चाहिए था, जे का बाद में, लेकिन ये पहले अगर ले लिया तो ये होगा आपका माइनस के, यानी कि फिर आपका है ना जो ये फोर्स लगेगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगेगा। यानी अगर आप इस वेक्टर को क्या करते हैं, देखो इस वेक्टर को वाई को इस तरफ एक्स एक्सिस की तरफ रोटेशन करवाते हैं तो फिर ये जो मैंने ऊपर बनाया था ना, ये जो फोर्स लगेगा फिर ये नीचे की तरफ लगेगा, यानी कि इसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ होगी, जेड एक्सिस की नीचे की तरफ। तो जेड एक्सिस के अलोंग क्या है फिर माइनस के है, तो ये माइनस के आएगा। इसी प्रकार से समझना चाहिए, जैसे के क्रॉस जे निकालोगे तो के क्रॉस जे निकालोगे तो फिर क्या आएगा, माइनस आई आएगा। और सिमिलरली अगर आई क्रॉस के, के निकालोगे, आई क्रॉस के निकालोगे तो क्या आएगा, फिर माइनस जे आ जाएगा। इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो अगली बात आती है, अब यहां से आप लोग क्या करते हैं, मैंने ये जो फॉर्मूला निकाला है यहां से, क्या अभी निकाला था भाई, वेक्टर प्रोडक्ट क्या होता है, ए क्रॉस बी किसके बराबर होगा आपका, magnitude of A magnitude of B, और फिर क्या लिखते हैं साइन थीटा, और फिर लिखते हैं यहां पर यूनिट वेक्टर एन। यदि मैं क्या कर देता हूं, दोनों तरफ मैग्नीट्यूड कर देता हूं बच्चों, इस तरफ भी और इस तरफ भी। अगर आप मैग्नीट्यूड करेंगे, दोनों का मोड करेंगे ना, तो फिर ये, ये होगा ए क्रॉस बी का जो मोड आएगा वो किसके बराबर आएगा, अब ए का दो बार मोड करोगे तो फिर मैग्नीट्यूड ए ही रहेगा, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और बी के ऊपर क्योंकि कांस्टेंट का मोड तो फिर कांस्टेंट ही रहेगा। साइन थीटा का मोड करोगे तो उस पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है, तो sine theta as it is रहेगा। और एन का मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो ये, क्योंकि ये तो यूनिट वेक्टर एन है, मतलब इसका मैग्नीट्यूड तो एक यूनिट है, तो एक हो जाएगा, तो एक लिखने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए अब यहाँ से साइन थीटा अगर आप लोग निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड इधर है लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है, मैग्नीट्यूड, और नीचे क्या हो जाएगा, magnitude of A into magnitude of B. इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, मतलब साइन थीटा दोनों वेक्टर के बीच का एंगल निकाल सकते हैं, ठीक है, ए और बी के बीच का। तो उसके बाद अगली जो बात आती है आपकी आगे है इसमें, अगर हमारे पास क्या हो, आपके पास दो ट्रायंगल, एक ट्रायंगल है बच्चों, उस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकाल लेंगे, अगर उसकी जो दो साइड हैं, दो साइड ऐसे दे रखी हैं, ट्रायंगल की एडजेसेंट साइड बनती हैं और वो एडजेसेंट साइड दो वेक्टर को रिप्रेजेंट करती हैं। मान लीजिए आपके पास क्या है, एक ट्रायंगल है, इसका नाम ले लेते हैं, जैसे ये कोई मैंने ट्रायंगल बना ली और यहां पर इस ट्रायंगल का नाम है मान लीजिए ए बी सी, ठीक है, ए बी सी। तो ये कोई ट्रायंगल है और मान लीजिए ये जो ए बी है इस साइड के अलोंग वेक्टर जो है वो क्या है, वेक्टर ए है, यानी कहने का मतलब है ये जो ए बी है ये वेक्टर ए है, ठीक है। और इसी प्रकार से जो ए सी है, मान लेते हैं ये वेक्टर बी है, ठीक है, ये जो ए सी साइड है ट्रायंगल की, ये वेक्टर ए सी को रिप्रेजेंट कर रही है। तब आप वेक्टर के हिसाब से, क्रॉस प्रोडक्ट के हिसाब से इसका एरिया कैसे निकाल लेंगे, तो इसका एरिया निकालने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं बच्चों, देखो ट्रायंगल का एरिया हम कैसे निकालते हैं, base one by two base into height, तो आप क्या कर लें, सी से इसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रा कर लें। मान लेते हैं ये सी डी परपेंडिकुलर हमने ड्रा कर लिया इसके ऊपर। अब आप लोग क्या करें, अब इस ट्रायंगल का एरिया निकालने से पहले मान लें इन दोनों वेक्टर ए और बी के बीच का जो एंगल है वो क्या है, ए और ये बी है आपका, ये एंगल थीटा है इस प्रकार से, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो मैं यदि क्या करूं बच्चों, अब यदि मैं ऐसे ले लेता हूं, देखो बेस, अगर मैं इस ट्रायंगल का एरिया निकालता हूं ना तो मुझे बेस तो है मेरे पास, हाइट की जरूरत पड़ेगी, तो मैं सी डी निकाल लेता हूं। सी डी अपॉन में क्या कर लेता हूं, इन ट्रायंगल किसमें, ए डी सी में, सी डी अपॉन में ए सी लिख लिया मैंने, सी डी अपॉन में ए सी लिखा बच्चों। और आप लोग इसको कह सकते हैं, आ, ये क्या होगा, देखो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस क्या होगा आपके पास, साइन थीटा, साइन थीटा। तो आप ये जो सी डी है, इस सी डी को क्या कह सकते हैं, देखिए सी डी को तो सी डी ही कह लीजिए एक बार, सी डी अपॉन में ए सी को क्या कह सकते हैं आप लोग, ए सी को कह सकते हैं वेक्टर ए सी का मैग्नीट्यूड, वेक्टर ए सी का मैग्नीट्यूड, ठीक है ना, परिमाण कुल, तो इक्वल टू साइन थीटा। और इसी को क्या कह सकते हैं, सी डी अपॉन में वेक्टर ए सी को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड, वेक्टर बी का magnitude equal to sine theta. अब आप सी डी की वैल्यू निकाल लीजिए यहां से, बाई क्रॉस मल्टीप्लीकेशन क्या हो जाएगा आपके पास, C D is equal to vector B का magnitude into sine theta. Similarly आप ये निकालने के बाद अब आप क्या कर, कह सकते हैं, इसका जो एरिया होगा, एरिया कैसे निकलेगा, एरिया निकलेगा वन बाई टू इंटू में क्या कह, कहेंगे आप, इसका बेस ए बी और इंटू में इसकी हाइट यानी कि सी डी, ऐसे बोल लेंगे इस बात को। लेकिन यहां पर देखो अगर मैं क्या कहूं वन बाई टू इंटू में इसको मैं ए बी को क्या लिख सकता हूं, देखो ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, वेक्टर ए बी का मैग्नीट्यूड और इंटू में क्या लिख सकता हूं सी डी, ऐसे लिखा जा सकता है। और इसी बात को कह सकते हैं बच्चों one by two A B vector का मैग्नीट्यूड यानी कि क्या कह सकते हैं, वेक्टर ए बी कौन है, वेक्टर ए है, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड और इंटू में सी डी क्या है, देखिए यहां पर सी डी की जगह, जगह क्या है, देखिए मैग्नीट्यूड ऑफ बी और, और इंटू में साइन थीटा, ऐसे लिख सकते हैं। तो इसका मतलब देखो वन बाई टू तो आपका एज it is, और ये जो मैंने अभी निकाला था ना ए क्रॉस, देखो magnitude of A magnitude of B sine theta, ये किसका मान है, देखिए आप पीछे अभी मैं, मैंने देखो ये किया था, वो मैं दोबारा से लिख देता हूं यहां पर। आप जब क्या करते हैं ए क्रॉस बी निकालते हैं, दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट लिखते क्या उसको, magnitude of A magnitude of B और इनटू में साइन थीटा, और फिर क्या करते हैं यहां पर यूनिट वेक्टर एन। अब दोनों तरफ यदि मैंने मैग्नीट्यूड ले लिया यहां पर देखो, तो यहां पर भी क्या होगा आपका मैग्नीट्यूड मैंने लिया था अभी, तो ए क्रॉस बी का जो मैग्नीट्यूड आया वो क्या आया, ये आया magnitude of A magnitude of B, एक बार ही लिखेंगे, sine theta as it is, और एन का मैग्नीट्यूड तो वन हो गया, लिखने की जरूरत नहीं है। तो सेम यही चीज तो यहां पर आई हुई है, देखो यही तो यही है। तो इसका मतलब मैं इस पूरे को क्या लिख सकता हूं, इस पूरे को लिख सकता हूं ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड। तो इसलिए वन बाई टू तो आपका एज it is रहेगा, और इसको क्या लिखूं मैं, vector A cross vector B और इस पूरे का मैग्नीट्यूड, तो इस प्रकार से बन जाता है। उसके बाद जो अगली बात है, तो हम ट्रायंगल का एरिया कैसे निकाल सकते हैं, ये दोनों जो वेक्टर हैं जो दोनों साइड के अलोंग है, आप इनका क्या कर लीजिए, क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लीजिए, ठीक है। क्रॉस प्रोडक्ट निकाल करके फिर इसका क्या कर दीजिए, मैग्नीट्यूड निकाल लीजिए और फिर इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो इस प्रकार से इसका एरिया आ जाएगा स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है। ऐसे ट्रायंगल का एरिया तो ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद आप पैरेललोग्राम का एरिया भी ऐसे ही निकाल सकते हैं। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम किस प्रकार से, जैसे मान लीजिए आपके पास क्या है, पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम का नाम है मान लीजिए इसी प्रकार से A B C D, A B C D, ठीक है। और मान लेते हैं कि ये जो ए बी वेक्टर मतलब साइड है इसकी ए बी, मान लीजिए लेते हैं इसको ए बी वेक्टर है ये, और ए बी वेक्टर है इसको मान लीजिए रिप्रेजेंट करते हैं वेक्टर ए से, और सिमिलरली ए डी को हम मान लेते हैं क्या वेक्टर बी, तो ये इसकी दो एडजेसेंट साइड हो गई, ठीक है ना, ये वेक्टर बी है मान लीजिए, ठीक। तो अब इसका एरिया कैसे निकाल लेंगे, तो इसका एरिया निकालने के लिए भी फिर वही काम करते हैं, इसके ऊपर क्या कर लेते हैं हम परपेंडिकुलर ड्रा कर लेते हैं। परपेंडिकुलर ड्रा करोगे तो मान लीजिए डी ई परपेंडिकुलर है, और इसका एरिया निकलेगा कैसे, इसका एरिया हम निकालते हैं बेस इंटू हाइट, पैरेललोग्राम का एरिया ऑलवेज यही होता है, ठीक है।
बेस इंटू हाइट। तो कैसे निकलेगा, अब वही काम, बेस तो क्या है इसका ए बी है और हाइट क्या है डी ई है। तो बच्चों फिर आप एरिया निकाल लेंगे, जब एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, तो ये क्या बनेगा ए बी, मतलब ए बी साइड इंटू में डी ई साइड। और इसी को आप लोग क्या कह सकते हैं, ए बी साइड की बजाय ए बी का मैग्नीट्यूड, वेक्टर ए बी का मैग्नीट्यूड और इंटू में डी ई, ऐसे कहा जा सकता है इसको। और इसी तरीके से आप यहां पर क्या लिख सकते हैं, ए बी के मैग्नीट्यूड की बजाय वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड इंटू में डी ई। अब यहां से डी ई की वैल्यू निकाल लीजिए आप। तो जैसे डी ई की वैल्यू पीछे निकाली थी हमने, डी सी लिखा हुआ था वहां पर, यहां पर भी क्या कर लीजिए आप, आप लिखिए डी ई डी ई, और ये मान लीजिए एंगल है दोनों साइड्स के बीच में थीटा। तो अब आप क्या लिखेंगे, डी ई, डी ई आपको निकालना है ट्रायंगल में, इसमें किसमें, ए ई डी में, डी ई अपॉन में क्या लिख दिया आपने, ए डी साइड लिख दी बच्चों। तो क्या होगा, वही बात है साइन थीटा। तो जो डी ई है, डी ई को तो एज it is रखिए आप, ए डी को क्या सक-, कह सकते हैं बच्चों, ए डी को कह सकते हैं ए डी वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ए डी वेक्टर का magnitude equal to sine theta. और इसी बात को आप लोग कह सकते हैं बच्चों, देखो डी तो आपने एज it is लिख, लिख दिया, और ए डी वेक्टर के मैग्नीट्यूड को क्या लिख सकते हैं आप, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड साइन थीटा। तो फिर क्या हो जाएगा, ये उस इधर ले जाइए तो डी की वैल्यू निकालिए आप, क्या हो जाएगा, वेक्टर बी का मैग्नीट्यूड इंटू साइन थीटा। तो इस प्रकार से आपने डी की वैल्यू फिर कहां रख देनी है, यहां पर रख दीजिए। तो क्या हो जाएगा, एरिया क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड ऑफ ए, एरिया बन जाएगा आपका मैग्नीट्यूड ऑफ ए लिखा हुआ है आपने। और फिर यहां पर क्या है, गुणा में डी ई है, डी की जगह क्या लिख दें, मैग्नीट्यूड ऑफ बी और इंटू में साइन थीटा, ऐसे लिख दिया। तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, किसका, पैरेललोग्राम का एरिया। लेकिन ये तो किसके बराबर होता है बच्चों, ये अभी सिद्ध किया था हमने, ये तो ए क्रॉस बी के बराबर है, वेक्टर ए क्रॉस बी। हमने पीछे ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड ऐसे ही तो निकाला था, वो क्या होता था, magnitude of A magnitude of B sine theta, ठीक है ना। क्रॉस तो इसके बराबर होता है, लेकिन जब दोनों तरफ मोड़ करते हैं तो यही वैल्यू तो आती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसका एरिया निकाल सकते हैं। तो ये था बच्चों इसका कॉन्सेप्ट। और इसमें एक बात और बचती है तो उसको और देख लेते हैं। आप ए क्रॉस बी को ऐसे भी निकाल सकते हैं, देखिए जैसे, तो बच्चों देखिए अब जो लास्ट कॉन्सेप्ट है इसका वो देखिए आप इसको कैसे कर सकते हैं। अगर ए क्रॉस बी है इसको आसान कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे क्या करना है, ए क्रॉस बी निकालना है दो वेक्टर्स का, तो आसान तरीके से कैसे निकाल लें। तो देखिए पहले लेट कर लेते हैं, दो वेक्टर ले लेता हूं बच्चों मैं। पहले वेक्टर ए मान लिया, मान लीजिए लेट किया, ये A one I plus A two J और प्लस में ए थ्री के है। और इसी प्रकार से लेट दूसरा वेक्टर बी है, इसको मान लेते हैं B one I plus B two J और प्लस में बी थ्री के। अब क्या कर देता हूं मैं, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट निकाल देता हूं बच्चों, क्रॉस निकालिए ए क्रॉस बी। तो देखो जब आप क्रॉस निकालेंगे ना, इसका इसके साथ क्रॉस करोगे तो जीरो आएगा, आई क्रॉस आई तो आपको पता ही है, इसका इसके साथ करो, आई क्रॉस जे क्या आएगा, के, तो ये दोनों की तो गुणा होगी किसकी, ए वन की बी टू के साथ, और आई क्रॉस जे क्या हो गया आपका, के हो गया। इसी प्रकार से जब आप इसकी इसके साथ करेंगे तो आई क्रॉस जे आना चाहिए था पहले, लेकिन यहाँ के आ गया तो आई क्रॉस के तो माइनस जे होगा ना, तो आप माइनस का साइन लगा दीजिए, A one B three, A one B three और माइनस का जे आ गया ना, इसलिए मैंने माइनस लगा दिया। फिर आपने इसकी तीनों के साथ कर दिया, अब इसकी कीजिए तो ए टू बी वन और जे की आई के बाद साथ है, तो जे का आई के साथ करोगे, जो कि क्रॉस करोगे तो जे के बाद तो के आना चाहिए था, लेकिन यहाँ आई आ गया तो इसलिए आंसर आएगा माइनस में के। तो इसका मतलब क्या हुआ, A two B one, A two B one minus का के, इसलिए यहां पर माइनस लिख दिया। फिर आप इसका इसके साथ करेंगे तो जे क्रॉस जे जीरो, अब किसके साथ करेंगे, इसके साथ करेंगे तो A two B three J cross K, तो जे के बाद के का ही नंबर आएगा तो प्लस ही रहेगा, यानी आई आ जाएगा। ए टू बी थ्री यानी plus A two B three और आई आ जाएगा, ठीक है, हो गया इसका भी। अब करते हैं इसकी इन तीनों के साथ, ए थ्री के के बाद, के के बाद आई का ही नंबर तो आता है तो प्लस प्लस लिख दिया मैंने, के के बाद लास्ट में फिर आई फिर से आ जाता है, आई जे के तीन ही तो होते हैं ये, तो क्या लिखोगे A three B one, A three B one और के आई फिर जे आ जाएगा, ठीक है, के क्रॉस आई। उसके बाद इसकी इसके साथ करो तो देखो के के बाद जे का नंबर थोड़ा ही आता, आई का नंबर आना चाहिए था, लेकिन यहां पर क्या हो गया जे का, तो इसलिए माइनस हो जाएगा, minus A three B two, A three B two और के क्रॉस जे क्या आ जाएगा माइनस का आई, ऐसे लिख दिया। अब जब इसका इसके साथ क्रॉस करोगे तो जीरो आ जाएगा, तो ये आ गया। अब आप लोग क्या करिए, ये जो ए क्रॉस बी है आपका, ये क्या आ जाएगा आपका, देखिए यहां पर आई वालों में से जे वालों में से और के वालों में से कॉमन निकाल दीजिए। तो पहले मैं आई वाला प्लस का ले रहा हूं, कौन सा, देखो ये यहां देखिए आपका ये प्लस का है आई और यहां पर माइनस का है, तो दोनों में से आई कॉमन निकाल दिया, बना क्या A two B three minus A three B two, A two B three minus A three B two और कॉमन हो गया दोनों में से आई, ठीक है। और अब क्या करूं देखिए, अब जे वाले में से निकाल लेता हूं बच्चों, जे वालों में से मैं पहले माइनस का लिख देता हूं फिर प्लस का, ठीक हो, ठीक है। देखिए ए वन बी थ्री है जे के आगे और यहां पर देखिए ए थ्री बी वन है जे के आगे, ठीक। तो मैं इसकी बजाय इसको पहले लिख दूं और दोनों में से मैं माइनस कॉमन निकाल दूं, बाहर माइनस कॉमन निकाल दिया और साथ में जे, जे को मैं बाद में लिख दूंगा बच्चों। माइनस कॉमन निकाल लोगे तो ये प्लस हो जाएगा A one B three, A one B three और इसी प्रकार से ये minus A three B one, minus A three B one और साथ में क्या लिख दिया जे। अब प्लस में के वालों में से कॉमन निकाल दीजिए, तो के वाला ये माइनस का है और ये प्लस का है, तो A one B two, A one B two और माइनस में A two B one, A two B one और साथ में क्या है इनका कॉमन के। अब देखो ये आ गया ए क्रॉस बी। अब इस ए क्रॉस बी को आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, देखो मैं इस पूरी स्टेटमेंट को क्या लिख सकता हूं, ये जो ए क्रॉस बी है इसको एज it is रख दीजिए इधर लेफ्ट हैंड साइड में, और यहां पर एक काम कर लेता हूं बच्चों, मैं डेटर्मिनेंट बना लेता हूं। कैसे, यहां पर मैंने आई लिख दिया, यहां पर जे लिख दिया और यहां पर के लिख दिया, लिख दिया। उसके बाद यहां पर मैं क्या लिख देता हूं, ए वन, यहां पर ए टू, यहां पर ए थ्री और यहां पर बी वन और यहां पर बी टू, फिर बी थ्री। अब यदि मैं इसका डिटर्मिनेंट निकालता हूं बच्चों तो सेम वही आएगा या नहीं आएगा, ये चेक करते हैं। देखिए मैं आई को लिखूंगा, लिख दिया मैंने आई को, इस रो को छोड़ दूंगा, इस कॉलम को छोड़ दूंगा, किसकी किसके साथ गुणा, इसकी इसके साथ, ए टू बी थ्री, देखो A two B three minus A three B two, A three B two होगा या नहीं होगा, बिल्कुल होगा। फिर यहां पर क्या लिखूंगा, माइनस जे, तो मैंने क्या लिख दिया, देखो ये माइनस का जे लिख दिया। उसके बाद अब ये कॉलम छोड़ दूंगा और ये रो छोड़ दूंगा, इसकी इसके साथ गुणा करो, ए वन बी थ्री, ये रहा A one B three minus B A three B one, देखो ये रहा ए थ्री बी वन, ठीक है। फिर प्लस, फिर क्या करूं मैं, इसको लिखूंगा के को, के लिख दिया मैंने, ठीक है। अब ये रो, ये कॉलम और ये रो छोड़ दी, तो देखिए क्या क्या होगा, A one B two, A one B two minus A two B one minus A two B one, ठीक है। तो ये इस प्रकार से कहने का मेरा मतलब ये है कि यदि मैं इस डिटर्मिनेंट को खोलता हूं ना तो यही चीज तो आ रही है बिल्कुल, और ये है क्या फिर आपका ए क्रॉस बी है, तो इसलिए ये ए क्रॉस बी होगा, यानी इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो ए क्रॉस बी निकल जाता है अपने आप ही। तो इस प्रकार से आप है ना जब भी किसी दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है तो आप क्या कर देंगे, आई जे के ऊपर लिख लेंगे, दोनों के स्केलर कंपोनेंट पहले वेक्टर के यहां लिख दिए, दूसरे के यहां लिख दिए, और फिर आप उसको डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो आपका ए क्रॉस बी निकल जाता है। तो इस प्रकार से आप वेक्टर प्रोडक्ट आसानी से निकाल सकते हैं। तो बच्चों इस वीडियो में यही इसका बेसिक कॉन्सेप्ट था। मैं एक सम समझा देता हूं तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी, फिर नेक्स्ट वीडियो में मतलब एक्सरसाइज की बात करेंगे। जैसे यहां पर एक्सरसाइज क्या है 10.4, तो 10.4 का पहला ही सम है। जैसे मान लीजिए वेक्टर ए है आपके पास, वेक्टर ए क्या है, ए है आई माइनस सेवन जे और प्लस सेवन के, और इसी तरीके से वेक्टर बी है आपके पास क्या, three i minus two j, three i minus two j और प्लस टू के। आपको क्या करना है, दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट निकालना है, ए क्रॉस बी। तो मैंने क्या बताया इसी प्रकार से आपको सीधा प्रोडक्ट करने की जरूरत नहीं है, कर भी सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है ऐसे करने की, लेकिन ये आसान हो जाएगा। यहां लिखेंगे आई जे के, यहां पर लिखेंगे पहले वेक्टर के scalar component one minus seven seven, one minus seven seven, और इसी प्रकार से फिर दूसरे वेक्टर के scalar component three minus two और टू। अब आप इसका डिटर्मिनेंट निकाल देंगे तो आपका ए क्रॉस बी आ जाएगा, लेकिन आपको ए क्रॉस बी नहीं निकालना, ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड निकालना है, ठीक है। तो ए क्रॉस बी तो पहले निकलेगा, देखो आई लिखेंगे ऐसे ही, आई लिख के इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे, माइनस सात दूनी चौदह, और फिर यहां देखिए इसको तो छोड़ दिया, माइनस सात दूनी चौदह, और यहाँ पर प्लस सात दूनी चौदह हो जाएगा ना, माइनस की जगह प्लस, डिटर्मिनेंट निकालना जानते हैं तो आप, फिर माइनस का जे लिखेंगे, ठीक है ना, इसके आगे माइनस, फिर ये छोड़ देंगे और ये छोड़ देंगे, दो एकम दो, सात या इक्कीस माइनस हो गया, और इसी प्रकार से फिर लिखेंगे आप के, फिर आप क्या करेंगे, इस कॉलम को और इस रो को छोड़ देंगे, माइनस दो और सात या इक्कीस माइनस हो रहा है तो प्लस का इक्कीस। तो बच्चों ये क्या बन जाता है आपके पास, देखिए ये आ गया A cross B is equal to, आपके पास ये तो जीरो ही हो गया, यहां देखिए इक्कीस में से दो गया, माइनस का उन्नीस, माइनस उन्नीस की माइनस वन के साथ, तो प्लस का उन्नीस जे, और इसी प्रकार से इक्कीस में से दो गया, यहां पर, यहां पर क्या हो गया उन्नीस, उन्नीस के, तो ये हो गया आपके पास इस तरह से। अब आप लोग क्या करें, ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड निकालते हैं, तो मैग्नीट्यूड निकालने का तो आपको पता ही है क्या करते थे आप, जो आई जे के एक स्केलर कंपोनेंट है उनका स्केयर करके ऐड कर देते थे, तो आप उन्नीस का स्केयर कीजिए, तो यहाँ उन्नीस का स्केयर क्या होगा, उन्नीस उन्नीस निमा एक सौ इकहत्तर, उन्नीस एकम उन्नीस, और कितने हो गए सत्रह, तो उन्नीस प्लस सत्रह, नौ सात सोलह, एक एक दो एक तीन, तीन सौ इकसठ, तो तीन सौ इकसठ प्लस तीन सौ इकसठ, ठीक है, और इसके ऊपर अंडर रूट। ऐसे ही करते हैं आप जब मैग्नीट्यूड निकालते हैं किसी वेक्टर का, एक वेक्टर आ गया था ना, तो क्या हो गया, ये हो गया दो छह छह बारह, तीन और तीन छह एक सात, सात सौ बाईस। अब इसको है ना आप लोग क्या करते हैं, इसका अंडर रूट, इसको लिखेंगे तीन सौ इकसठ गुणा में दो, ठीक है, तो तीन सौ इकसठ का अंडर रूट कितना हो गया उन्नीस, और रूट टू आपका यूं का यूं, तो इस प्रकार से इसका मैग्नीट्यूड आ जाता है, ठीक है, दोनों वेक्टर का कौन सा क्रॉस प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड, ठीक है, तो ऐसे करना है। तो बच्चों हमने इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को समझा, और जो सम्स हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आपका धन्यवाद।